Hello friends, welcome to my YouTube channel Gyanpelo. आज का टॉपिक है what are print server. So print server होता है कि जब हम अपने network के थ्रू और क्लाइंट कंप्यूटर जो है network के थ्रू प्रिंट से Printer से प्रिंट लेते हैं। जैसे कि मल्टीपल जो क्लाइंट हैं वो एक ही प्रिंट, Print Server से यानी Printer से प्रिंट लेते हैं। ठीक है, तो आज हम आपको बताएंगे कि हम उसको कैसे जो है Install करते हैं और कैसे उसको कॉन्फ़िगर करते हैं। कई बार मल्टीपल जो है उसके पास रिक्वेस्ट जाती है प्रिंट की Printer के पास, तो उसको वो कैसे क्यू में लगाता है, तो मतलब कोई जो हमारा प्रिंट है उस केस में हार्म नहीं होता है कोई भी पेज। तो इस केस में जो भी है Print Server हम आज आपको बताएंगे कि हम कैसे सीखेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो मल्टीपल जो है जो अपने क्लाइंट कंप्यूटर के साथ कनेक्ट रहता है ये Printer हमारा, और ये सारी के सारा जो है स्टोरेज वगैरह जो है क्यू में रहती है इसकी। सो हम अभी बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड में। सो नेक्स्ट स्लाइड है how to install configure print server in Windows server 2019। तो आप देख रहे हैं कि येलो जो है बॉक्स है इसमें लिखा है कि मेन सर्वर है हमारा डोमेन है, उसके अंडर एवनी डॉट कॉम है, A D, D N S, D S C P उसमें प्री इंस्टॉल है। अगर आपने मेरे पुराने वीडियो देखे होंगे तो उसका I P है one ninety two one six eight dot six four dot one three nine और ओ एस है server 2019। इसी तरह हमारा जो है जो नया जो Print Server बनाएंगे उसको, उसका I P है one ninety two one six eight six four dot one thirty two. इसमें फ्रेश विंडो चाहिए, उसको हम Install करेंगे एंड कॉन्फ़िगर करेंगे। और जो इसमें क्लाइंट सिस्टम आपके कुछ भी हो सकते हैं, विंडो 10 भी हो सकता है, विंडो 8 भी हो सकता है। ठीक है, उसको हम I P provide कराएंगे थ्रू D S C P server. और ये दोनों सिस्टम हमारे दो या तीन जितने भी हैं आपके मेंबर ऑफ डोमेन होने चाहिए, यानी कि डोमेन के अंडर आने चाहिए क्लाइंट सिस्टम आपके। डोमेन मतलब अवनी डॉट कॉम जो आपका मेन डोमेन मैंने दिखा रखा है येलो में। ठीक है, सो अभी हम इसको सीखेंगे कि कैसे इसको हम Install करेंगे Print Server को और कैसे इसको कॉन्फ़िगर करेंगे। ये थे हमारे pre check before installation print server. So अभी हम स्टार्ट करते हैं इसको। सो आप ये मेरा डेस्कटॉप देख रहे हो, ठीक है, तो यह है मेरा Window Server 2019, ठीक है, जो मेन सर्वर है मैंने आपको, और ये है मेरा Print Server. ये बिल्कुल नई मशीन है, इसमें मैंने अभी तक कुछ भी Install नहीं किया है। ठीक है, और यह है मेरी विंडो 8 जो ही किया है क्लाइंट सिस्टम हम जिसका यूज़ करेंगे। तो Window Server पे मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले। सो ये है मेरा डैशबोर्ड, इसमें A D, D S C P, D N S आपको दिखा रहा है कि Install है ग्रीन कलर में।
और लोकल सर्वर पे चलते हैं तो आप देखिए कंप्यूटर ने हमारा server 2019 और ये डोमेन में है, डोमेन लिखा आ रहा है, डोमेन का नाम है Avani dot com. I P address इसका है one ninety two dot one six eight dot six four dot one three nine. ठीक है, यह है मेरा मेन सर्वर। अब चलेंगे Print Server पे। तो Print Server मैं आपको मैं दिखा देता हूँ, ये उसका डैशबोर्ड है Print Server का, सॉरी डेस्कटॉप है। तो अभी हम इसको इसका डैशबोर्ड ओपन करते हैं। ठीक है, सो ये बिल्कुल ब्लैंक मशीन है अभी हमारी ये जो है Print Server की। तो हम अभी कमांड चलाएं चला के इसको ओपन करते हैं। इसको N C P A dot C P L, ये हमारी कमांड होती है, किसके लिए यूज़ होती है, फॉर लैन सेटिंग के लिए। ठीक है, यहाँ पे इथरनेट की दिखा रहा है आपको आइकन इथरनेट का। राइट क्लिक करके हम जाएंगे स्टेटस चेक करते हैं इसका डिटेल में। ये देखिए I P इसने लिया है डी एच सी पी से। ठीक है, हमें इसको I P provide कराना प्रोवाइड करवाना है मैन्युअली इस सिस्टम को। ठीक है, D S C P enable yes आ रहा है यहाँ पे। क्लोज करते हैं हम यहाँ पे इसको, हम जाएंगे इसको प्रॉपर्टी में, इसकी I P version six को हम यहाँ से डिसेबल करेंगे। I P version four की प्रॉपर्टी में जाएंगे और यहाँ हम सेट करेंगे इसके लिए I P four print server 2019 के लिए हम यहाँ पे I P set कर रहे हैं। तो इस पर I P हम रखेंगे 132। ठीक है, सबनेट मास्क ऑटोमेटिकली आ जाएगा यहाँ पे। अब हम इसका डिफ़ॉल्ट गेट सेट करेंगे। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट गेट पे रहेगा अपना one ninety two dot one six eight dot six four dot one. और हम यहाँ पे सेट करेंगे इसका preferred D N S. So I P आप सेट कर सकते हो जो कि आपके कम्युनिकेशन हो सके आपके सर्वर के साथ। ठीक है, तो आपका आईपी कोई भी हो सकता है, जैसे कि मैंने ये सीरीज़ रखी हुई है 192 वाली, आप भी कोई भी सीरीज़ यहाँ पे सेट कर सकते हो। ठीक है, इसको अब हम करेंगे ओके क्लोज। अब ये आईपी को आइडेंटिफाई करेगा, यस करेंगे इसको हम भी हम यहाँ पे इसको अभी हम एक बार इनेबल और डिसेबल करके देख लेते हैं। डिसेबल हो गया है ये, अभी हम इसको इनेबल करेंगे ताकि ये, ये जो है एक बार रिफ़्रेश हो जाए अपना इथरनेट।
सो, अभी हम एक कमांड चलाएंगे इस पर सी एम डी, तो हमारा ये ठीक है सी एम डी ओपन हो गई है। यहाँ पे हम पिंग कमांड रन करेंगे, चेक करेंगे कि हमारे ये सर्वर को कनेक्टिविटी हो रही है इस कंप्यूटर की कि नहीं हो रही। सर्वर का आईपी है हमारा 139। तो देखिए सर्वर से कनेक्टिविटी हो चुकी है। इसको हम यहीं से क्रॉस करते हैं, इसको इसको भी हम यहाँ से क्रॉस करेंगे। और अभी हम चलते हैं दिस पीसी की प्रॉपर्टी में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कंप्यूटर नेम आ रहा है, जो सिस्टम है अभी वर्क ग्रुप में है, हम इसको डोमेन में डालेंगे। चेंज सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे हम कंप्यूटर नेम रखेंगे इसके लिए, तो उसका हम कंप्यूटर नेम रखते हैं Print Server 19, यानी server 2019। और अभी हम इसको डोमेन में ऐड करेंगे, यहाँ टाइप करेंगे A V N I Avani, dot com हम यहाँ पे नहीं लगाते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे। अब ये हमारे पास जो है क्रेडेंशियल डालेंगे हम इसमें डोमेन के, यूज़र नेम और पासवर्ड उसका डोमेन का, एडमिनिस्ट्रेटर उसका यूज़र नेम है और हम उसका भी पासवर्ड टाइप करेंगे हम अपने डोमेन का, जिससे कि ये सिस्टम जो है क्रेडेंशियल डाल के अपने उसमें ऐड हो जाए। तो अभी हम इसको, हमारे पास अभी एक मैसेज आएगा, वेट करते हैं उसके लिए। तो देखिए हमारे पास मैसेज आ गया है वेलकम टू अपनी डोमेन, मतलब अभी ये सिस्टम डोमेन के अंडर आ गया है। ओके, ओके पे क्लिक करेंगे। इसको हम अभी यहाँ से क्रॉस करते हैं। ये देखिए you must restart your computer apply this setting, okay किया हमने। ये देखिए डोमेन अपनी डॉट कॉम आ गया है, तो अपनी डॉट कॉम में आ गया है, अपना डोमेन के अंडर आ गया है ये सिस्टम। रिस्टार्ट लेटर भी कर सकते हैं, रिस्टार्ट हमें नो करना है इसके लिए, तो हम इसको रिस्टार्ट नो पे क्लिक किया, तो ये हमारी मशीन जो है रिस्टार्ट हो रही है, हमारी प्रिंट सर्वर वाली मशीन। चलते हैं मेन सर्वर पे, टूल पे जाएंगे, active directory user and computer पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो प्रिंट सर्वर है यहाँ पे कंप्यूटर में शो कर रहा है, मतलब ये डोमेन का मेंबर बन गया। ये मशीन अब हमारे पास डोमेन में शो कर रही है प्रिंट सर्वर, ठीक है।
मतलब जो भी हम सिस्टम अपना डोमेन में ऐड करते हैं वो यहाँ पे शो कर जाता है। इसको हम मूव करेंगे अपनी लोकेशन सर्वर में। सर्वर नाम का एक फोल्डर बना रखा है मैंने यहाँ पे। जितने भी मैं सर्वर बनाता हूँ मैं इसी फोल्डर में उनको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, ठीक है, जिससे कि इनको मैनेज करना ईजी हो जाता है। तो देखिए पहले भी कुछ सर्वर पड़े हैं यहाँ पर, W D S nineteen, window ten जो पड़ी है मेरी जो डोमेन में है, ठीक है। तो इस इस तरह से मैं Print Server को भी इसी में मूव कर दूंगा, ठीक है। आप इनको अलग फोल्डर बना के भी मैनेज कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप एक फोल्डर बना के, फोल्डर सॉरी इसमें ऑर्गेनाइजेशन बना के उसमें इनको ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए Print Server आ गया है मेरे सर्वर नाम नाम वाले फोल्डर के अंदर। हम चलते हैं अपने मेन Print Server पे, इस पर हम लॉगिन करेंगे with domain name. Domain name मतलब कि हम इसमें अभी लॉगिन करेंगे अवनी स्लैश एडमिनिस्ट्रेटर के नाम से। अवनी मतलब डोमेन नेम है, एडमिनिस्ट्रेटर इस अकाउंट का नेम है, ठीक है। तो अभी हम नीचे लिखा आ रहा है साइन इन टू अवनी, आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो अभी हम इसमें लॉगिन कर रहे हैं अपने Print Server में, देख सकते हैं अभी हम इसमें लॉगिन हो चुके हैं, ठीक है। तो इसके लोकल सर्वर की डिटेल देख लेते हैं हम, क्या डिटेल आ रही है यहाँ पे। देखिए कंप्यूटर नेम आ रहा है Print Server 19 और डोमेन अवनी डॉट कॉम और I P आ रहा है one ninety two dot one six eight dot six four dot one three two, मतलब कि ये सिस्टम हमारा डोमेन के अंडर आ गया है, ठीक है। सो मैनेज में जाएंगे अभी हम, ऐड रोल एंड फीचर पर क्लिक करेंगे। तो अभी हम बिफोर you begin installation अभी हम स्टार्ट करते हैं, तो इसको हम एज it is ही रखेंगे। ऊपर देख सकते हैं डेस्टिनेशन सर्वर का नेम आ रहा है print server nineteen dot Avani dot com. Next पे क्लिक किया, हम जो है इंस्टॉलेशन टाइप रोल बेस्ड ही रखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे Printer के जो है डिटेल आ रही है यहाँ पे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और हमें यहाँ पे अप्रोप्रिएट जो है डिटेल यहाँ पे सिलेक्ट करनी है जिसकी हम इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। तो प्रिंट एंड डॉक्यूमेंट सर्विसेज पे क्लिक किया हमने, ऐड फीचर पे क्लिक किया, ठीक है। उसका क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे। ये डॉट नेट फ्रेमवर्क वगैरह है जो है ऑटोमेटिकली साथ में इंस्टॉल हो जाएगा आपका।
नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके प्रिंट सर्विसेज की डिटेल देगा कि क्या कौन कौन सी सर्विसेज इसमें इंस्टॉल हो रही हैं। ठीक है, Windows server two support print queue using either type three और टाइप फोर Printer दोनों को सपोर्ट करेगा ये। ठीक है, तो सारी डिटेल है, आप यहाँ पे रीड कर सकते हो जब आप इंस्टॉलेशन करोगे। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट क्लिक किया तो यहाँ पे हमने सिर्फ यही सिलेक्ट करना है Print Server. यहाँ पे दो ऑप्शन और आएंगे, इंटरनेट प्रिंटिंग और एलपीडी सर्विसेज। सो अभी यहाँ पे रिस्टार्ट का ऑप्शन है, आप इसको क्लिक कर सकते हैं तो ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो हम इसको इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे अभी हम, तो हमारा जो है Print Server जो है इंस्टॉलेशन यहाँ पे बिगिन हो गई है Print Server की। कुछ टाइम लगेगा यहाँ पे, यहाँ पे नीचे दिखा रहा है कि क्या क्या सर्विसेज यहाँ पे जो है इंस्टॉल हो रही हैं इसकी। Print and document service, print server, remote server administration tool, role administration tool, print and document service tool. So हमारी इंस्टॉलेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे सक्सीडेड लिखा आ रहा है, क्लोज पे क्लिक करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम जाएंगे अपने मेन कंप्यूटर में, active directory user and computer पे। ठीक है, मेन डोमेन में। ठीक है, तो उसमें हम जाएंगे, यह देख सकते हैं यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे अपनी डॉट कॉम पे, तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पे कोई Printer शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। फाइंड पे जाएंगे, क्योंकि हमने कोई पहले Printer यहाँ पे इंस्टॉल नहीं किया तो यहाँ पे शो नहीं करना चाहिए कोई भी Printer. यहाँ Printer सेलेक्ट किया, फाइंड नो पे क्लिक करेंगे अभी हम। ठीक है, तो कोई भी Printer यहाँ पे शो नहीं कर रहा है हमारे पास। ठीक है, अगर कोई Printer पहले होता तो यहाँ पे शो कर देता है, मतलब कि इस डोमेन के अंदर कोई भी Printer अभी इंस्टॉल नहीं है। तो अभी हम जाएंगे अपने Print Server वाले सर्वर पे, टूल पे जाएंगे, प्रिंट मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे। प्रिंट मैनेजमेंट के क्लिक करके आप देख सकते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी डिटेल आ रही है। Print Server पे क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पे ड्राइवर, फॉर्म्स, पोर्ट, Printer नाम की सारी डिटेल आ रही है। यहाँ पे हम सारे ड्राइवर मैनेज कर सकते हैं, यहाँ पे फॉर्म मैनेज कर सकते हैं, पोर्ट्स मैनेज कर सकते हैं। अगर Printer एक से ज़्यादा Printer है तो उनको भी हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे फॉर्म्स हैं, ये ड्राइवर्स हैं, ये कुछ ड्राइवर्स हैं पहले से प्री इंस्टॉल हैं। Printer यहाँ पे अभी कोई इंस्टॉल नहीं है तो Printer ब्लैंक दिखा रहा है हमारे पास यहाँ पे।
तो Printer ये जो है अपने पास दो Printer दिखा रहा है जो प्री इंस्टॉल है, लेकिन इनसे हम ये कोई भी प्रिंट ले नहीं सकते हैं अभी फ़िलहाल, ठीक है। ये पोर्ट्स दिखा रहा है, इन पोर्ट्स को भी हम यहाँ से पे मैनेज कर सकते हैं। तो हम पहले ऐड पोर्ट करेंगे, एक पोर्ट ऐड कर लेते हैं, ठीक है। लोकल पोर्ट ही रखें, sorry standard T C P I P port रखेंगे क्योंकि ठीक है हमारा जो I P set है वो T C P I P protocol पे है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और हम Printer का नाम सेट करेंगे या फिर उसका I P देंगे, ठीक है। तो हम एक I P define करेंगे इसके लिए, Printer के लिए one ninety two dot one six eight dot six four dot one five one, ठीक है। हमने एक I P set कर दिया है पोर्ट के लिए, तो पोर्ट नेम भी वही रहेगा। वो हमारे पास कोई Printer अटैच नहीं है, ये सिर्फ डेमो वर्जन है, तो उसके लिए मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो पोर्ट को डिटेक्ट कर रहा है, लेकिन मेरे पास कोई पोर्ट नहीं है, तो ये सिर्फ जेनरिक Printer के लिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन मैं आपको बताऊँगा। तो देखिए यहाँ पे स्टैंडर्ड जेनरिक network कार्ड आ गया है, क्योंकि मेरे पास कोई Printer नहीं है network पे, अगर होता तो वहाँ यहाँ पे डिटेक्ट हो जाता। फिनिश करूँगा इसको, यहाँ पे क्लोज़ करूँगा, ठीक है। ये देखिए ये Printer यहाँ पे ऐड हो गया है, आईपी आपको दिख रहा है, स्टैंडर्ड TCP IP port है इसका, ठीक है। पोर्ट डिस्क्रिप्शन आ रही है इसकी। अगर Printer होता network पे तो यहाँ पे Printer का पोर्ट डिफाइन हो जाता, ठीक है। अब ड्राइवर को इंस्टॉल करेंगे हम, ये ड्राइवर है, ऐड ड्राइवर पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो वर्जन मैं 64 ही रखूँगा क्योंकि मेरी जो विंडो है वो 64 बिट की है और सभी सिस्टम को सपोर्ट करेगी। तो मैं जो है Printer के ड्राइवर मेरे पास हैं, एच पी Printer का जो मेरे घर पे है Printer, उसके मैंने ड्राइवर रखे हुए हैं, उसको मैंने सिस्टम की सी डेस्कटॉप पे रखा हुआ है इनको। तो वहाँ से मैं इसको I N F file जो है यहाँ से ओपन कर लूँगा, ऑटो रन वाली, ओके करूँगा। तो यहाँ पे इसने Printer के जैसे I N F file select की, इसने Printer का नेम ऑटोमेटिक उठा लिया है मेरे Printer का ड्राइवर में से। नेक्स्ट करके फिनिश कर दूँगा, फिनिश पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे ड्राइवर भी आ गए हैं। ये देखिए ऊपर आपके पास शो कर रहा है ड्राइवर का वर्जन, ठीक है, पूरी डिटेल आपके पास यहाँ मेरे Printer की शो हो रही है। एच पी डेस्कजेट है, एच पी का ब्रांड है, 64 एनवायरनमेंट है इसका, विट का विंडो एक्स एक्स सिक्स फोर लिखा आ रहा है साथ में। इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ विंडो को। तो इस तरह से हम इसके, हमने इसके ड्राइवर भी इंस्टॉल कर रखे हैं, इस, कर लिए मैंने इसके, ठीक है, ड्राइवर भी इंस्टॉल कर लिए, पोर्ट भी मैंने डिफाइन कर लिया। तो ये दो चीज़ें मैं अभी कर चुका हूँ। अभी हम मैनेज करेंगे Printer को, तो ऐड Printer पे क्लिक करूँगा मैं राइट क्लिक करके, ठीक है। तो मैं हम यहाँ पे पोर्ट डिफाइन करेंगे इसका add T C P I P और कौन सा रखना है हमने। तो हम यहाँ पे ये देखिए हमने क्या है I P set किया था, उसको हम यहाँ से सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर देंगे। Printer का नेम हम यही रहने देंगे।
कोई चेंजेस हमने नहीं करना है, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे हम Printer की लोकेशन सेट कर सकते हैं कि कौन सी लोकेशन पे ये Printer आखिर हमने रखा हुआ है। एचआर ऑफिस में है या ऑपरेशन में है, कहीं भी आप उस इस, आ, अपने नीड के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। कमेंट भी सेट कर सकते हो कि कलर Printer है या black and white printer printer है आपका। मैंने कलर कर दिया है। नेक्स्ट करके इसको ये देखिए तो इंस्टॉलेशन बिगन हो गई है Printer की। तो Printer मेरा यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। तो Printer सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो मैं यहाँ पे फिनिश करता हूँ इस इंस्टॉलेशन को। तो आप ये देख सकते हैं कि Printer में भी मेरे Printer इंस्टॉल हो चुका है। पहले दो ही आ रहे थे, अभी ये टाइप फोर बता रहा है यूज़र मोड। ठीक है, तो मैं इसकी प्रॉपर्टी आपको दिखा सकता हूँ Printer की अपने की। राइट क्लिक करके आप इस पर प्रॉपर्टी पे जाओगे तो यहाँ पे प्रॉपर्टी ओपन हो जाएगी Printer की। ये देखिए इसमें सारी डिटेल आ रही है, Printer का नाम, एच आर लोकेशन और कलर। पोर्ट आप, आप बाद में भी चेंज कर सकते हो अगर आप कुछ चेंजेस करते हो इसमें। ऐड डिलीट पोर्ट कर सकते हो, कॉन्फ़िगर भी कर सकते हो पोर्ट। यहाँ पे जो नीचे आइकन आ रहे हैं तीन ये, ठीक है। तो ये देखिए एडवांस सेटिंग है इसकी, आप यहाँ भी सेट कर सकते हैं। Printer अवेलेबल ऑलवेज है, आप सेटिंग कर सकते हैं कौन से किस टाइम तक अवेलेबल रहना चाहिए। मतलब कि आपको सारी सेटिंग आपकी इसकी प्रॉपर्टी में मिल जाएगी आपको मैनेज करने के लिए Printer में। इसको यहाँ से ओके करता हूँ। अभी हम जाएंगे अपने मेन डोमेन में, हम भाई चेक करेंगे एक्टिव डायरेक्टरी में जो कि हमारा जो है यूज़र कंप्यूटर में कि Printer आ गया है या नहीं आया है। ठीक है, तो इसमें राइट क्लिक करेंगे हम इस पर, फाइंड पे जाएंगे। यहाँ पे हम सर्च करते हैं कि Printer आ रहा है या नहीं आ रहा है। नहीं, Printer भी हमारा यहाँ पे शो नहीं हुआ है। Printer पे क्लिक किया, फाइंड नो पे क्लिक किया, तो यहाँ पर सर्च में देख रहे हैं कि Printer शो नहीं हो रहा, सर्चिंग कर रहा है लेकिन Printer शो नहीं हुआ है। नहीं, आ गया है। फिर रिफ्रेश होने के बाद ये भी हमारा Printer यहाँ पे शो हो गया है H P DeskJet three six three zero के नाम से। ठीक है, तो Printer यहाँ पे शो करने के लिए आपको ये शेयरिंग पोर्ट इनेबल करना पड़ता है list in the directory printer की प्रॉपर्टी में। ठीक है, तभी शो होगा यहाँ पे, ये चीज़ का ध्यान रखें आप। उसके बाद हम जाएंगे Print Server में, ओके कर देंगे इस चीज़ को, डायलॉग बॉक्स को। और हम जाएंगे अपनी क्लाइंट सिस्टम पे विंडो एट में। My computer की प्रॉपर्टी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कंप्यूटर जो है डोमेन के अंडर है।
तो अभी मैं इसको डोमेन के अंडर ऐड करूँगा इस कंप्यूटर को, ठीक है। तो कंप्यूटर नेम मैंने सेट कर दिया विंडो एट, ये फ्रेश विंडो थी मेरी विंडो एट, अब ये डोमेन के अंडर नहीं है, तो अभी मैं इसको डोमेन के अंडर करूँगा इस मशीन को भी। डोमेन नेम अवनी, जैसा कि मैंने पहले Print Server को ऐड किया था वैसे ही सेम एज it is मैं इसको ऐड कर दूँगा अंडर डोमेन, ठीक है। तो इसके मैं आपको जो है आईपी सेटिंग दिखा देता हूँ। आईपी सिक्स वर्जन को हम डिसेबल कर देंगे। आईपी फोर की प्रॉपर्टी में जाएंगे हम, तो इसने डीएचसीपी से आईपी उठा रखा है, कोई परेशानी नहीं है इसमें, एज it is ही रहने दीजिए इसको, ठीक है। आईपी है वन टू नाइन, ठीक है, और डीएचसीपी इनेबल है इसमें। इसको अभी हम यहाँ से क्लोज़ करते हैं इस बॉक्स को, और इसको हमें अभी हम ऐड करेंगे, ओके करेंगे डोमेन में ऐड करने के लिए। ओके पे क्लिक किया तो ओके करने के बाद हम यहाँ पे मेन डोमेन की क्रेडेंशियल डालेंगे, एडमिनिस्ट्रेटर और पासवर्ड। ये मतलब कि आपको डालना है अपने मेन डोमेन का यूज़र नेम और पासवर्ड, ठीक है, परमिशन देने के लिए, डोमेन में ऐड करवाने के लिए अपनी इस मशीन को, client Machine को, विंडो एट को, ठीक है। ओके पे क्लिक करेंगे। सो वेट करते हैं एक मैसेज के लिए, सक्सेसफुली वो मैसेज भी आना चाहिए अभी हमारे पास। तो देखिए मैसेज आ गया है, welcome to अपनी डोमेन। तो हमारा जो मशीन है डोमेन के अंडर ऐड हो गई है। ओके पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अभी ये मशीन हम रिस्टार्ट के लिए कह रही है हमें ये मशीन, और क्लोज़ करते हैं, रिस्टार्ट नाउ करते हैं इस मशीन को, ठीक है। तो इस मशीन को, client Machine अभी हमारी रिस्टार्ट हो रही है। फिर हम with the help of domain इस मशीन को स्टार्ट करेंगे, मतलब कि डोमेन नेम के थ्रू अवनी स्लैश यूज़र नेम लगा के, ठीक है। तो मशीन हमारी रिस्टार्ट हो, हो रही है, वेट करते हैं। तो विंडो लोगो आ चुका है आपके सामने, जैसा कि आप देख रहे हैं client Machine का। इसको भी हम लॉगिन करते हैं। उससे पहले मैं आपको अपने यूज़र बता देता हूँ कि हम ये जो हमारे यूज़र हैं तो आप इसमें इनमें से किसी भी एक यूज़र के थ्रू आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। जो राहुल यूज़र है, आप अगर यूज़र क्रिएट नहीं है तो आप जो है यूज़र क्रिएट कर सकते हो एक। तो आप देख सकते हैं कि विंडो का लोगो आ चुका है यहाँ पे। तो अभी मैं इसको लॉगिन करता हूँ इस मशीन को दीपक यूज़र के थ्रू, ठीक है। अपनी स्लैश दीपक आ रहा है यहाँ पे। तो अभी मैं यहाँ पे पासवर्ड डालूँगा इस यूज़र का, उसके थ्रू मैं लॉगिन करूँगा। यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा यूज़र का जो आपने यूज़र के लिए सेट किया है, ठीक है। तो आप एक्टिव डायरेक्टरी यूज़र के थ्रू इसमें लॉगिन करोगे जो एक्टिव डायरेक्टरी में आपने यूज़र बना रखा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि मेरी विंडो 8 का ये डेस्कटॉप है। यहाँ पे जाते हैं हम कंट्रोल पैनल में और यहाँ पे जाएंगे हम डिवाइस एंड Printer पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप सर्च कर लीजिए डिवाइस एंड Printer, तो उस पर जाके हम क्लिक करेंगे डिवाइस एंड Printer पे, ठीक है। सो ये रहा डिवाइस एंड Printer, क्लिक किया। देख सकते हैं अभी हमारे पास यहाँ पे अभी Printer शो नहीं हो रहा है हमारे पास, तो अभी हम चेक करते हैं इसको, थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पे Printer के लिए। ऐड Printer पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने ऐड Printer पे क्लिक किया तो Printer ऑटोमेटिकली हमारे पास यहाँ आ गया है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये कनेक्टिंग और ये हम इंस्टॉल ड्राइवर पे क्लिक करेंगे इसके लिए। तो इसके Printer के ड्राइवर हमारे क्लाइंट विंडो पे ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो रहे हैं। इंस्टॉलेशन के लिए हमारे पास जो है एडमिन राइट प्रोवाइड करेंगे हम, यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे अपने डोमेन का, ठीक है। डोमेन अवनी लिखा आ रहा है नीचे, तो डोमेन का पासवर्ड, यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे ताकि इस यूज़र को ये पासवर्ड मिल पा, जो है एक्सेस मिल पाए इसको लॉगिन करने के लिए, Printer Installation के लिए, ठीक है। तो इस तरह से मैंने ओके किया तो हमारा कनेक्टिंग हो रहा है Print Server 19 डॉट अवनी के साथ। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अभी हम, तो यहाँ से प्रिंट टेस्ट पेज भी कर सकते हो। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे फिनिश पे, तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे Printer हमारा शो हो गया है, ग्रीन चेक आ, आ गया है। तो इस तरह से हम Network Printer हमने आज हमने सीखा कि कैसे हम Network Printer Install करते हैं और कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं server 2019 पे, ठीक है। So guys please subscribe my channel GyanPelo, also comment, share and like. Thanks for watching.